कुद मॉर्निंग क्लास मैं मोहंत मार्शिंग डिपार्टमेंट आरे से साइंस को लेशे जावा के इस लेक्टर में आप सभी का वेलकम है और आज हम लोगों का जो टॉपिक चल ला है वो इन हेरिटेंस चल ला है और इसके अंदर आज जो जो उसके सब टॉपिक से हमें पढ टोण और टॉपिक पढ़ा था या जो लोग जानता हैं कि ओग फॉप्लस प्लस को अशी तरीके तो वो जानता है कि फिलस्लस में एक कंसेप्ट था है, रन्टाइम प्लिमोर्फिज्म का यानि की अंडिकि डेस क्लास्टिक के पास लिएक मेथण है और डे方面 न्याषी पास method dispatch के नाम से जानते हैं और उसी नाम से हम रोग इसको study करते हैं तो चलिए आएए देखते हैं topic पर आता है काता है कि the dynamic method dispatch is used to implement runtime polymorphism यानि runtime polymorphism को implement करने के लिए dynamic method dispatch के इस्टेमाल किया जाता है in this mechanism method overriding is resolved at runtime यानि runtime पर जो method overriding जो है इसको resolve किया जाता है in speed of compile time यानि compile time के बदले runtime पर कौन सा method call होगा यह decide होता है that is in case of overridden method यानि कि overridden method के case में which method will be executed is decided at runtime time okay तो यहां पर एक प्रोग्राम है च्छोटा सा आना इस प्रोग्राम को मैंने notepad में भी कर रखा है तो मैं हम लोग direct notepad पर ही चलते हैं और मैं इसको compile करा के भी अभी आपको दिखाऊंगा इस प्रोग्राम को दिखिए यहां पर एक हमारा सुपर क्लास है और यह हमारा बेस क्लास है एक चीज ध्यान रखेगा कि यहां पर मैंने क्लास का नेम जो लिख रखता है या keywords है वो कभी भी identifiers की रूप में यूज नहीं होते हैं class name variable name की रूप में यूज नहीं होते हैं तो so that s is the capitalist और यहां पर एक display नाम का function है और इसमें लिखा हुए base class method वैसा ही दूसरा हमारा सब क्लास है और सब क्लास के पास ही same method है बट उसके definition में अंतर है कि यह define कर रहा है सब क्लास में से बांकी सब कुछ save है और यह super class को extends कर रहा है यहां पर main में से ले आता है main में हमारा क्या है तो हमने देखिए अब यहां पर object बनाते है super को लेकिन super का object बनाया है लेकिन उसको initialize कि जिए memory दिया किसका तो हमने दिया sub class का अब यह object जो है यह जब display को call करेगा तो कौन सा बला call होगा यह देखिए object तो हमने बनाया है super का इसका बनाया है लेकिन उसमें हमने क्या किया कि अब इसको हम लोग प्रोग्राम तो आप लोग होल्ड करके write down कर सकते अपने copy में यह जहां कहीं भी आपको इसको no down करना हो इसका हम लोग practically run करा कि इसको देख लेते हैं तो यहां सब्सक्राइब में हमारा program है तो हम इड्राइब में चलते हैं और इड्राइब में जो हमारा folder है वो है one less program प्रोग्राम से अंदर चलते हैं यहां पर आगे यहां पर देखे मैंने यह folder कोल के रखा है यहां पर main underscore dynamic dot method dot java इसको मैं open कर देता हूं फिर से तो यह पहले से ही open था और यह हमारा program है तो इसे अभी run कराना है और यह display करेगा इसको ओके इस method को यानि sub class के method को और यहां जो concept है वो तो भी मैं बताया ही यहां पर हमने super का object बनाया लेकिन इसको इसको क्लास का दे रहा है तो डराइब कर यह सब क्लास का दे रहा है तो प्रोग्राम के पहले हम लोग compile करा लेते हैं और एक ही और मैं बता दूँ यहां पर यहां पर अभी एक ही फाइल नहीं यानि कि केवल मैं अंडर्सकोर दैनेमिक अंडर्सकोर में अंडर्सकोर डैनेमिक अंडर्सकोर में अंडर्सकोर डैनेमिक अंडर्सकोर डैनेमिक अंडर्सकोर और क्या हमारा में अंडर्सकोर में अंडर्सकोर में अंडर्सकोर डैनेमिक अंडर्सकोर कर गया है और यह प्रोग्राइम कोमपाइल करने के साथ यह क्लास के साथ विया थीन क्लास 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 करदेना दूं नॉर्मल जब हमारे एक क्लास होता है थे एक ही तो तीनों क्लास का जो बाइट कोड है वो बनके आ गया है मारा यहां पर अब इसको हम लोग रन करा लेते हैं तो रन कराने के लिए चेबल जाबा इंटिक्रेटर एंड नेम आप जावा इंटिक्रेटर दी जावा तो जावा एंड में अंडर इसकोर डाइनेमिक मेथड और यहां पर देखे है सकते हैं सब क्लास मेथड यानि कि यह वाला जो हमारा यह वाला सब क्लास में यह वाला यह वाला डिश्प्ले मेथड शब क्लास का यह कॉल हो रहा है अब आपने मेरा वीडियो देखा इसके लिए बहुत बहुत धनेवाद अब फर्दर जो भी next topic होगा जावा में हम आपके सामने लेकर के आएंगे आपने मेरा वीडियो देखा इसके लिए पुना एक बार और धनेवाद